जी हाँ, विश्व का सबसे बड़ा लॉकडाउन, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग घर पे होंगे, सुरक्षित होंगे, अपने परिवार के साथ समय व्यतीत कर रहे होंगे, ठीक है। तो कल ही जैसे माननीय हमारे पीएम मोदी जी ने 21 डेज़ का लॉकडाउन ऑल ओवर इंडिया में कर दिया है, जो कि हमारी सुरक्षा के लिए है। तो इसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु जो जो होंगे हम उनके बारे में आपसे डिटेल में चर्चा करेंगे, तो आप बने रहिएगा हमारे साथ। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जो ये लॉकडाउन है वो जो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में 195 डेज में अभी तक एटलीस्ट जो कोविड नाइन्टीन फैला हुआ उसमें सबसे बड़ा विश्व का ये लॉकडाउन है भारत में, ठीक है। तो ये जो लॉकडाउन है 21 डेज़ का होगा, जिसमें इन्होंने साफ कल अपने संबोधन में कहा कि अगर हम 21 दिन अगर संयम नहीं बरतेंगे तो हम 21 साल पीछे हो जाएंगे, ठीक है। अगर 21 दिन संयम नहीं बरतेंगे तो हम 21 साल पीछे हो जाएंगे, ठीक है। ये जैसे लॉकडाउन को लेकर इटली अमेरिका ने अभी लगभग लगभग काबू पा लिया, लेकिन अभी भी इटली में आप ही आप देख रहे होंगे कि क्या-क्या हो रहा है, कितने लोग रोज़ मर रहे हैं, ठीक है। अब चलते हैं कि लॉकडाउन में क्या-क्या चीज़ें हमको मिलेंगी और क्या-क्या चीज़ें बंद रहेंगी, ठीक है। जैसे लॉकडाउन में जो सेवाएं होंगी केंद्र सरकार के अधीन, जैसे रक्षा, स्वास्थ्य, सशस्त्र पुलिस बल, ठीक है, पेट्रोलियम, सीएनजी, मतलब ये सारे उसके केंद्र सरकार होंगे। राज्य एवं केंद्र सरकारों के साथ जो इसके साथ आपके साथ साथ पुलिस भी होगी और होमगार्ड भी आपकी रक्षा के लिए होंगे। तो मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि आप अपने घरों से बाहर ना निकलें। देन नगर निकाय के नगर निकाय के कर्मचारी जो कि हर गली मोहल्ले को सैनिटाइज करने में जुटे हुए हैं, ठीक है। इसके साथ साथ सभी निजी एवं सरकारी हॉस्पिटल के कर्मचारी, print media and electronic media, ठीक है। इसके साथ साथ जो रहेंगे आपकी राशन की दुकानें, तो ध्यान दीजिएगा ये सब चीज़ें, जैसे राशन की दुकानें, खाद्य पदार्थ के सामान, फल, सब्जियां, डेयरी और दूध के बूथ और ये सब खुली रहेंगे, ठीक है, ठीक है। उसके साथ दूरसंचार, इंटरनेट सेवाएं ये लगभग लगभग बंद रहेंगी। इसे इंटरनेट से याद आया मेरे को कि आप ध्यान दीजिएगा कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी पे ध्यान मत दीजिएगा, क्योंकि व्हाट्सएप पे बहुत सी चीज़ें इस टाइम पे वायरल हो रही हैं, ठीक है। और इसे आप कर्फ्यू की तरह ही ले लीजिएगा, ठीक है। तो उत्तराखंड में जो दुकानें होंगी वो सुबह सात से दस दुकानें खुलेंगी, यानी कि प्रदेश में आज भी सुबह सात बजे से लेकर दस बजे तक दुकानें खुली रहेंगी, ठीक है। आप ध्यान दीजिएगा कि संयम बरतें, सुरक्षित रहें और अपने घर में रहें और अपने परिवार के साथ रहें। ऐसे बहुत से न्यूज़ आजकल चले थी कि आपके घर में जो अखबार आता है, ऐसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो आप न्यूज़ उसको सुन लेंगे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, प्रिंट मीडिया में से आपके घर पेपर आता है तो पेपर को छूने से, क्योंकि आजकल जो डिजिटलाइजेशन का मार्केटिंग है उसके अनुसार अगर आप उसमें, इन्होंने साफ साफ विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने कहा हुआ है कि कोरोना जो है अखबार से नहीं फैलता। संगठन ने लोगों को आश्वस्त किया है कि जिस जहाँ कोरोना फैलता है वहाँ भी अखबार इसमें इसका संक्रमण नहीं होता है। तो अखबार में इन्होंने साफ साफ लिखा है कि आजकल जो समाचार पत्रों की जो प्रिंटिंग होती है वो तकनीकी पूरी रूप से आधुनिक होती है। इसके अलावा हॉकर्स जो अखबार लेकर अपने घर पहुंचता है वो भी पूरी तरह लगभग लगभग सैनिटाइज होता है। तो आप अगर आपके घर पेपर आता है तो आप आराम से चाय की चुस्की लेते हुए उसे पढ़ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि यार ये इक्कीस दिन का जो lockdown है इसे आप अच्छे से मनाएंगे, एज ए इसको एक त्यौहार की तरह लीजिए, क्योंकि अगर ये इक्कीस दिन अगर हमने गुजार लिए तो हमारे आने वाली पीढ़ियाँ, हमारे आने वाला भविष्य और हमारा देश सुरक्षित रहेगा। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अपने घर में एंजॉय कर रहे होंगे। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल then, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।